हलो दोस्तों कैसे हैं आप आज हम कृसी पर बात करेंगे कृसी वो भी खास कर किस्के है भारत के संदर में ने कि भारत में एक प्रमुग वेबसार रहा है आजी नहीं प्राचीन कम समय से ही जब सभी लोग अच्शबी थे भारत में जो क्रिशी का विकास है उस समय है वो बहुत ही बिक्सित अवस्ता मुख़ा करता था आज भारत की जन सेंक्या का बहुत बड़ा हिस्सा है क्रिशी पर निर्वर है जैसे आपको बताए जाता है अपका दो तिया है टू थार्ड अर्था 67% लेकिन हम 2011 की आंगलों भी बात करते हैं तो प्रात्विक जिल्ट उसमें खासकर क्रिशी का प्रभुत है उसमें 54.6% लोग है क्रिशी पर निर्वर थे और यदि हम बाजमान की बात करते हैं तो 48% लोग है वो क्रिशी पर निर्वर है ततक क्रिशी से सम्मंदित क्रियाओं में यदि हम सभी को बात करते हैं तो आज भी दो त्याही लोग हैं टू थार्ड लोग हैं वो क्रिशी से अपनी आजीव का चलाते हैं क्रिसी हमें खाने के लिए ही आपका सामगरी उपलब नहीं कराती हैं, खाने के साथ हैं हमें पहुत सारे उध्योग के लिए खच्चा माल उपलब कराती हैं, पहुत सारे उध्योग आपके हैं, जैसे कि हम बात करें उध्योग में हैं, सूती बस्त उध्योग हैं, चीनी उध 2014-15 के अगर हम डेटा युबाग करते हैं तो 70.5% हमारा किसका युगदान है क्रिसी का युगदान तो क्रिसी एक महत्पून आर्थिक गति विदी है जो आज भी भारत में कुछ ऐसे एरिया है जहां प्रारमिक रूप से भी की जाती है प्राचेंथम तरीक किसे की जाती है जिसे हम आदिम किसी कहते हैं कुछ शेत्रों मेरे आज वैफसाइक की रूप से ख्रृप की की जाती तो क्रिसी में भारत में बहुत अधिक विविकता है दूसरा चीज आती है कृसी के प्रकार ऺधाप रिम क्रिसी के प्रिकार ताइप्स और फार्मे की बात करते हैं तो क्रिसी यह है भारत में एक प्रमुख आर्टे क्रिया क्रिसी तरफ में नए बहुत सारी छेटर हैं जहां आज क्रशी हैं ब्यग्ज्यानिक तरीके से की जाती है किर्ची में नई नई विद्यों का पिर्योग किया जाता है सबसे पहले हम बात करते हैं प्रारमिक जीवन निर्वाक्रिसी या प्रारमिक जीवका निर्वाक्रिसी पहली है टारंबिग, जीवका, निर्वाक्रिसी, प्रिमीटिव, सफस्ष्ट, पैंस, फार्मी, देखिये नाम से पता है प्रार्मी की जीवका निर्वाक्रिसी, अर्थात ही आपकी जो आदिम किसी है, अगर इसको दूसरा नाम दे हम, तो इसको हम सिफ्टिंग कल्टिविशन, आपकी इस्थानांत्रित किसी, की सिफ्टिंग कल्टिविशन भी कहते हैं, इस्तान दिट खिशि क्या है प्रार्माक्रिसी क्या है इसमें, इसमें जब आपका एक भुबाग में प्राचिण तरीके कि जाती है प्रम्परग तई कि जाती है ट्रेडिशनल रूप से कि कोई खादविश को उप्यों की जाता आप एक फसल है एक खेत है यदि आप इसमें दो या तीन बर्स फसल लेते हैं तो उसकी उर्वरता है फटिलेटी कम हो जाती है तो इस गुबा को छोड़ दिया जाता ह है फिर यहां पेड़ पोदे उत्पन होते हैं फिर को काट दिया जाता है इस कारण से सलस एन बरं अर्थात काटो और जलावक्रसी भी कहते हैं इसके छित अलग लग छित्रों में अलग लग नाम से जानी जाती है अलग लग नाम है जैसे उत्तरपूर्वी भारत नौर्थीस्ट उत्तरपूर्वी भारत जैसे की मेगाल है मडीपूर है नागालेंड है इन राज्यों में इसे जूमेंग किसी जूमेंग आपकी जूमेंग किसी कहते हैं अधर यहां पालंग करते हैं तो वहां बाल्ट्रे कहते हैं जैदा आपका अंदवान लिकवार दीपसवरू की बात करते हैं चतिस गड़ की बात करते हैं तो वहाँ पर है इसे दीपा के नाम से जानते हैं अन्डवान दिकुबार दीप समू में है किसको क्या कहा जाता है दीपा कहा जाता है विदेशों में अगर हम बात करते हैं तो बियत नाम में इसे रे कहते हैं मद अमेरिका मैक्सको में है इसे मिलपा कहते हैं ब्राजील में इसे रोका कहते हैं अपका स्री लंका में, स्री लंका में चेना कहते हैं, इंडोनेशिया में लदां कहते हैं, तो अलग-अलग छेत्रों में इसके अलग-अलग नाम हैं, कहीं मद्भारत में हैं, इसे बेवर दहिया भी कहा जाता है, तो अलग-अलग छेत्रों में से अलग-अलग नामों से जान जाता है अब में चीज आते हैं इसकी विश्यस्था है क्या है तेकि विश्यस्था है की बात करते हैं कि जब इस्तांत्रित क्रिशी की जाएगी तो पहली चीज़ है कि यह परांपरागत है ट्रेडिशनल है अब बताइएगा आप खेतों का कार जब आप इस तरह से कर्शी करेंगे खेतों का कार बड़ा होगा छोटा होगा खेतों का आकार है छोटा होता है, खेतों का आकार छोटा होता है, और हुने कहा यह traditional लूप से की जाती है तो पुराने ही, जिसे खुरपी है, कुदाली है, हल है, अर्था पुराने, होजारों का प्रियोग किये जाता है जैसे कि हल है नेक्स्ट है कि इसमें उत्पादन है बताइए कम होगा अधिक होगा उत्पादन है कम उत्पादन पिर्ति इकाई उत्पादन है वो आपका कम होता है अब बताई ब्याप बेचने के लिए होगा या खुद के लिए है अब तार जीवन निर्वा के लिए होगा जीवन निर्वा के लिए तो ये चीज है आपका दूसरी चीज है कि ये किर्शी है बरसा पर भूंगरूप से है आपकी नेरवर होती है दूसरी चीज है मैंने कहा इसमें खादवी जुका प्रयोग है आपका नहीं किया जाता है इस तानी छित विशेस में इसका नाम करने वो आपका अलग किया जाता है नेक्ट है आपका गेहन जीव का करसी या इंटेंसिव फार्मिंग आपकी दूसरी है गेहन जीव का निर्वाहान करसी है इंटेंसिव इंटेंसिव फार्मिंग या आपका इसको दूसरा भी नाम जान सकते हैं सबसेश्टेंस फार्मिंग सब प्रेंस फार्मिंग देखिए गेहन का मतलब होता है इंटेंसिम का मतलब होता है कम भूबाग से अधिक उत्पादन अतार इसमें कहा की जाती है जहां जंसेंग्या अधिक होती है जो आपकी पहली किर्शी थी वो कम जंशिंगेवाले वागूम की जाती है कि वत पादन कम होता है लेकिन यहां क्या है कि उन्नत खाद वीजों से चाय की माध्यम से हैं बर्स में कि दो से तीन फसले ली जाती है पहली विश्चताप कर प्रिती यूनिट प्रिती एक आई कि उत्पादन अधिक होता है लेकिन पृतिविक्ति उत्पादन कम होता है इसे आपका खेट है ये आपका कोई विदास इकड़का है ये विदास इकड़का है किस तरह की किर्षी में है, यहांँ पर मानिजाएं 10 लोग रहते हैं दूसरी तरफ है जो आपकी 15 कौंटर ऐी यहां आपके 2 लोग रहते हैं यहां परे बर्च में 3 फसले उत्पादं की, यहां यहां आपका 30 कौंटल उत्पादं होता है यहां आपका मानेज यह 15 कुंटल रहे हैं यहां अप्रती चाहा हो रहा है इस बाली भाग में लेकिन प्रती विक्ती अपपर्शन को आप इससे । करिंगे तो सेवन साड़ सेवन और यहां आप डिवाइड करिंगे थ्री अर्था प्रिति इक्वाई उत्पादन है इसमें कम होता है नेक्स्ट क्या है कि स्विचाई कि बैक और वराकों का प्रियोग किया जाता है नेक्स्ट बहता रहें कि जब आपकी पॉपलेशन अधिक है मानव सरम अधिक है तो बताई मजदुरू का प्रियोग अधिक किया जाएगा मसीनों का तो इसमें है मानगे सरम अर्थात सरम का अधिक प्रियोग किया जाएगा दूसरी जी जाती है जो ये जीवन निर्वा करसी है इसके दो भाग होते हैं एक आपकी होती है चावल प्रदान करसी और एक होती है गेव प्रदान करसी अधिक है इसके दो भाग है और दूसरा है आपका स दो ग्यों को प्रदान करसी और आपका का बरसा है कम होती है अर्थात 50 से 100 सेंटिमीटर की मद्द होती है टेंपरेचर काम होता है वहां गयों प्रमुक फसल की रूप में आपकी उत्पादेती की जाती है तो ये था आपका गेहन जीवन निर्वाक्रसी और भारत में ये अधिकांज भाग में है आपकी की जाती है ने तीसरा है बानजिक क्रसी क्या है कोमर्सियल फार्मी तेके बानजिक क्रसी क्या है फैक क्रसी जो ब्यापार क्यों होती है ब्यापार क्यों देश से उत्पादित की जाती है अब बानजिक क्रसी ब्यापार क्यों देश से कहां उत्पादित की जाएगी देखें जहां ब्यापार क्यों देश से ब्यापार क्यों देश से है वो मुद्रादाइनी फसले है जैसे चाहे है कॉफी है केला है नारियल है क को नट है इस तरह की जो आपकी फसले हैं वो उत्पाद की जाती है करम मसाले हैं वो कैसी है आपकी बांड़ जिक्रसी है अर्चार जिसका उद्देश ही क्या है ब्यापार होता है जैसे कि आपका हम उसमें बात करते हैं तो कपास भी वो भी कैसी आपकी मुद्रादाईनी फस ले कहलाती है अब इसमें जब यह चीज आप करेंगे तो दो तीन चीज है कि उन्नत खाल वी जो का प्रियोग है आपका किया जाएगा कि आपका कि उन्नत खाल वीज जब आपका कीडे लगेंगे तो आपको दबाईयों को प्रियोग किया जाएगा इन्सेक्टिसाइड्स एन्सेक्टिसाइड्स का कीट नासकों का प्रियोग यह भारत के विक्सित राज्यों में की जाती है जैसे पंजाब है हर्याना है महरास्ट है गुजराद तमिल लाड़ा यह की जाती है नेक्स्ट क्या है आपका कि इसमें प्रियोग अधिक पूंजी क्या आप सकता होगी या कम होगी अधिक पूंजी अधिक पूंजी क्या आप सकता होगी मसीनों का प्रियोग अधिक प्रियोग किया जाएगा लेकिन स्रेमिकों का भी प्रियोग किया जाएगा सस्ते स्रम जैसे आपने कपास ही किया तो कपास की उस डूड़ी को चुनने के लिए है उसके फल को इकत्रत करने के लिए है वो आपका मसीनों का प्रियोग निक किया जाता है बच्चे और महिनाओं का उप्रियोग किया जाता है जो कि कई बार करना होता है इसलिए सस्ते स् फार्मिंग, प्रोपन किसी। फार्मिंग, प्लांटेसिंग फार्मिंग भी क्या है, एक तरह की बाणजी की क्रिसी है, लेकिन फसलों को अत्मादन अलग किये जाता है, इसमें पहले पोद तयार किये जाती है, और उसके बाद में क्रिसी का अत्मादन किये जाता है, और उनको कतार में लगाए जाता है, ज यहां आपने, इस तरह से आपका, अर्थार पीडियो को है कतार में लगाया जाता है, पीडियो को है कतार में लगाया जाता है, प्रमुख फसल के रूप में कौन-कौन सी है, तो वह आपकी, इसमें है, रवड है, कीला है, शेव है, अर्थार रवड है, पनाना है, एपल है, इस तरह की हैं, नारियल है, चाय है, कौफी है, यह आपकी फसले वो होती है, जो आपकी, कई बर्सों तक उत्पादन देती है, पहले चीज, फिर दूसरा है, कि इसमें, एक भुबाग में है, एक प्रकार की फसल गोई जाती है, इसका भी उद्देश वो ही होता है, बानिज होता है, ब्यापार होता है, एक प्रकार की फसल गोई जाती है, साथी साथ है, उत्पादन लंबे समयता, किया जाता है, सस्ते स्रम की आवसकता होती है, क्योंकि स्रम की आवसकता क्यों है, कोई भी आपको तयार करना है, पैकिंग करनी है, मलो चाहे तयार करनी है, पैकिंग करनी है, वो सारा काम है, आपका सस्ते स्रम की आवसकता होती है, चाय की पत्ती को कई बार चुलना पड़ता है, तोड़ना पड़ता है, तो उसके लिए सस्ते से में को किया आप सकता है, यहां पर अधिक होती है, उद्देश क्या होता है, तो उद्देश वोही आपका ब्यापार है, अर्थात लाव कमाना, कहां की जाती है भारत में, तो आपका पस्से में तटिये छेत्र, आपका बेस्टन कॉस्टल डिजन, इस्टन कॉस्टल डिजन, पूर्वी तटिये छेत्र, और आपका लक्षदीप और अंडमान में कुबार दीप सभूते, दीप सभू में हैं यह आपकी की जाती है, दूसरी है कि इसमें, रोपन कृसी में है, प्रोसेसिंग बहुत की जाती है, कि यह दिए प्रोसेस्टंग करने के लिए भी हैं आपका मशीनों के क्या आफ सकता होती है और साती सात्हे सस्टेसित Śrmak क्या होसकता होती है फिर इसके लिए next अगला point अगला पॉइंट अगला बताएं जब यह सारे चीज़ होंगी तो पूंजी क्या होसकता कम होगी अधिक हो की तो अधिक पूंजी क्या होसकता होती है अधिक पूंजी निवेश्ट एक और बात बताता है कि यह जो क्रिशी है और प्रिवेशिकर संस्कृति के देन है अर्था पॉनलाइजेशन का प्रभाव है जब यूरूपिय देश के लोग यहां आए तो उन्होंने क्योंकि अपने उद्यश की पूरती के लिए कि वहां पर उस्कटवंदिय फसले उत्पादित नहीं होती थी अब उनको है अपने अंसरवातावन के अंसार है अपने आपको है बोड़ी को गर्म करने की रखने के लिए है चाय कोपी इस तरह की चीजों के आवसकता होती थी और वह सारी चीजे हैं वहां पर क्योंकि वह टेमपरेट क्लाइमिट में है वहां उत्पादित नहीं हो सकती थी तो उन्होंने उस्कटवंदी तेसों को बहित भारत है, pping अ सिरिलंका ग्तिए, इस तले की ट्रियों को चुना此व और यहां पर है औन्होंने उत्पादम किय अर्तार्त ये औप निवीशिक संस्क्रिति की देन है और निवीशी करण की देन है ये था आपका जो क्रिसी के प्रकार है अब उसमें आगे हम बात करेंगे कि कौन को सी फसल उपाद होती है क्या आपका सस करता यारता आपको कहते है क्रॉप रोटेशन क्या होता है यहां तक आपके पढ़िए कैसा लगा आपको अब ज्यादा ज्यादा लाइक सेर सब्सक्रा